आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए Chocolate Truffle Cake की रेसिपी। Chocolate Truffle Cake सभी को बेहद पसंद आता है और इसे बनाना बहुत आसान है। आज हम इस केक को बिना ओवन के बनाएंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ हम इस केक को बनाकर तैयार करेंगे और इसकी डेकोरेशन को भी मैंने काफ़ी सिंपल ही रखा है। तो चलिए इस केक को बनाना हम शुरू करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आपका स्वागत है मेरे किचन में।
सबसे पहले हम केक का बैटर तैयार करेंगे और इसके लिए हमें चाहिए एक तिहाई कप ताज़ा दही। इसी के साथ हम लेंगे यहाँ पर एक तिहाई कप रिफाइंड ऑयल। आप इसकी जगह बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि दही खट्टा नहीं होना चाहिए, एकदम ताज़ा दही हमें यहाँ पर लेना है। अब ये दोनों अच्छे से मिल गए हैं। अब हम यहाँ पर रखेंगे एक छलनी। अब इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा। अब इसी के साथ हम डालेंगे आधा कप और दो चम्मच के करीब पाउडर शुगर। आप यहाँ पर नॉर्मल शुगर को ही मिक्सी में अच्छे से बारीक पीस कर भी ले सकते हैं। अब इसी के साथ हम लेंगे एक चौथाई कप कोकोआ पाउडर, एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। अब इन सबको अच्छे से छान लेंगे। इन सबको छानने से ये होगा कि अगर इसमें कोई गुठली होगी तो वो इसे छानने से निकल जाएगी, जिससे कि हमारा केक का बैटर बिल्कुल स्मूथ बनेगा। आप चाहो तो सूखी चीज़ों को दो बार छान कर भी ले सकते हैं, इससे रिजल्ट काफ़ी अच्छा आता है केक का। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच वनीला एसेंस। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन अगर है तो आप इसे ज़रूर डालें। अब इसमें डालेंगे आधा कप के करीब दूध। ये ना तो ठंडा और ना ही गर्म होना चाहिए। अब इन सबको अच्छे से मिलाकर हम केक का बैटर तैयार कर लेंगे। ध्यान रहे हमें यहाँ पर इसे हल्के हाथों से ही मिक्स करना है, बहुत जल्दी जल्दी इसे नहीं चलाना है। इस स्टेज पर अगर आपको ऐसा लगे कि आपका बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो आप एक से दो चम्मच दूध और डाल सकते हैं, फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पर हमारा केक का बैटर बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम केक टिन में ट्रांसफ़र करेंगे और इसके लिए मैंने यहाँ पर सात इंच का केक टिन लिया है, जिसे मैंने पहले से ही बटर पेपर लगाकर और सब तरफ अच्छे से ऑयल लगाकर तैयार कर लिया था। आप इसकी जगह घर का कोई स्टील का डिब्बा ले सकते हैं जो लगभग साढ़े छः से सात इंच के बराबर का हो। अब हम फटाफट से इस बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। केक का बैटर तैयार होने के बाद हमें इसे फटाफट से उस बर्तन में डालना है जिसमें हम अपना केक बेक करने वाले हैं। इसलिए केक बेक करने के लिए जो बर्तन हमें चाहिए वो पहले से ही रेडी होना चाहिए। सारा का सारा बैटर हमने इसमें डाल दिया है। अब इसे इस तरीके से एक दो बार पटक कर एक सा कर लेंगे।
अब यहाँ पर मैंने एक पतीले को पहले से ही 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख दिया था। अब हम इसका ढक्कन हटाएंगे और केक टिन को इसके अंदर डालेंगे। आपको ये काम बहुत सावधानी से करना है क्योंकि पतीला बहुत गर्म है। अब इसे ढककर हम 40 से 45 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। यहाँ पर पूरे 45 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटाकर देखेंगे और ये देखिए केक कितना अच्छे से बेक हो चुका है। अब एक टूथपिक लेंगे और उसे बीच में डालकर देखेंगे और ये देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकली है। इसका मतलब हमारा केक बहुत अच्छे से बेक हुआ है। अगर टूथपिक थोड़ी सी भी गीली निकले तो उसे 5 या 10 मिनट के लिए और बेक कर लेंगे। अब इस केक टिन को बाहर निकालकर पूरी तरह से ठंडा होने के लिए रख देंगे और जब तक केक ठंडा होता है हम उसके लिए गनाश तैयार कर लेंगे। इसके लिए हम गैस पर एक पतीला रखेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। अब इसके ऊपर हम एक कांच का बर्तन लेंगे जिसमें हमने 250 ग्राम के करीब डार्क कंपाउंड को इस तरीके से कट करके ले लिया है। आप चॉकलेट को कट करने की जगह ग्रेट कर कर भी ले सकते हैं जिससे कि ये जल्दी से मेल्ट हो जाएगी। अब इसमें हम डालेंगे 150 ग्राम के करीब फ्रेश क्रीम। अब इन दोनों को इस तरीके से चलाते रहना है जब तक कि चॉकलेट अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। आप चाहो तो इसे माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हो। और ये देखिए धीरे धीरे हमारी चॉकलेट मेल्ट होती जा रही है। पानी के भाप से ही चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। हमें डायरेक्ट बर्तन को गैस पे नहीं रखना है। और ये देखिए चॉकलेट पूरी तरह से मेल्ट हो गई है। हमारा गनाश बनकर तैयार है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। यहाँ पर हमारा केक पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम एक चाकू लेंगे और इसके किनारों को इस तरीके से अलग कर लेंगे। अब केक को केक टिन से अलग कर लेंगे और ये देखिए केक कितनी आसानी से बाहर आ चुका है। अब इसका बटर पेपर अलग कर देंगे। अब इसे हम सीधा कर लेंगे और इसे देखने से ही आपको पता लग रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। अब हम केक को 3 लेयर में कट करेंगे और इसके लिए सबसे पहले हम चाकू की सहायता से किनारों पर इस तरीके से निशान बनाते जाएंगे। अब हम एक धागा लेंगे और जो हमने निशान बनाए हैं उसमें इस तरीके से फंसाएंगे और एक से दूसरी तरफ में हम उसे खींचते जाएंगे। इस तरीके से हम धागे को आगे की तरफ खींचते जाएंगे और ये देखिए ये कितनी आसानी से एक लेयर कट हो चुकी है। और ये देखिए केक में कितनी अच्छी जाली आई है। अभी के लिए इसे हम साइड में रख देंगे और केक पर हम चाकू से दूसरी लेयर के लिए भी निशान बना लेंगे। धागे की सहायता से केक को लेयर में कट करना काफ़ी आसान हो जाता है। अब फिर से धागे को इस तरीके से फंसाएंगे और धागे को अपनी तरफ खींचेंगे और ये देखिए इस तरीके से हमारी केक की दूसरी लेयर भी कट हो चुकी है। और ये देखिए हमारा केक कितना सॉफ्ट और जालीदार बना है।
अब यहाँ पर हमने जो केक की टॉप लेयर थी उसे उल्टा करके इस तरीके से रख दिया है। अब इसके ऊपर हम शुगर सिरप डालेंगे, जिसके लिए हमने तीन चम्मच चीनी में आधा कप पानी मिलाकर इसे अच्छे से घोल कर ले लिया है। केक की पूरी लेयर पर हमें शुगर सिरप को अच्छे से लगाना है। अब जो गनाश हमने फ्रीज में रखा था वो भी अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए, अब इसे हम अपने केक के लेयर पर लगाएंगे। इसके लिए हम थोड़ा-थोड़ा गनाश लेते जाएंगे और उसकी एक लेयर पूरी फैला लेंगे। एक स्पैचुला की सहायता से हमें गनाश को पूरी लेयर पर अच्छे से फैला देना है। बहुत ही आसानी से ये गनाश पूरे केक पर अच्छे से लग जाता है। और ये देखिए, हमारी केक की पहली लेयर बिल्कुल तैयार है। अब इसके ऊपर हम अपनी सेकंड लेयर रखेंगे और हाथों की सहायता से इसे अच्छे से सेट कर देंगे। अब इस केक की लेयर पर भी अच्छे से शुगर सिरप को लगा देंगे। आप चाहो तो शुगर सिरप की जगह नॉर्मल पानी को भी इस पर लगा सकते हो। अब फिर से थोड़ा-थोड़ा गनाश को हम इस लेयर पर डालते जाएंगे और स्पैचुला की सहायता से हम इस गनाश को पूरी लेयर पर अच्छे से फैला लेंगे। और ये देखिए, केक की सेकंड लेयर पर भी गनाश अच्छे से लग चुका है। इस तरीके से हमारी केक की सेकंड लेयर भी तैयार हो चुकी है। अब जो हमारी सबसे लास्ट वाली लेयर थी उसे हम सबसे ऊपर उल्टा करके रखेंगे। इससे हमारे केक में काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आती है। अब इसके ऊपर भी हम शुगर सिरप लगा देंगे। अब फिर से थोड़ा-थोड़ा गनाश डालते जाएंगे और स्पैचुला से पूरी लेयर पर अच्छे से इसे फैला देंगे। ये केक की फाइनल लेयर है, इसे हमें अच्छे से गनाश से कवर करना है। यहाँ पर टॉप लेयर पर गनाश अच्छे से लग चुका है। अब हम थोड़ा-थोड़ा गनाश लेते जाएंगे और इस तरीके से साइड को भी कवर करते जाएंगे। टर्न टेबल को घुमाते जाएंगे और इसके साइड्स में भी गनाश को अच्छे से लगाते जाएंगे। जहाँ जहाँ भी हमें गैप दिख रहा है हम गनाश लेंगे और उस जगह पर अच्छे से लगा देंगे। और ये देखिए, केक की साइड्स भी अच्छे से कवर हो गई है। ऊपर थोड़ा सा गैप दिख रहा है, उस पर भी हम अच्छे से कवर कर देंगे। अब स्पैचुला को इस तरीके से घुमाते हुए हम हल्की सी फिनिशिंग कर लेंगे। ज़्यादा फिनिशिंग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी हमें इस पर गनाश की एक और लेयर डालनी है। ये देखिए, केक की फिनिशिंग हो चुकी है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक के लिए जो ये गनाश बचा है इसमें दो चम्मच के करीब क्रीम और एक छोटा चम्मच के करीब बटर डालकर इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे।
दस मिनट हो चुके हैं, केक पूरी तरह से सेट है और ये गनाश भी पतला हो चुका है। अब इस गनाश को केक पर ऊपर अच्छे से डाल देंगे। इस पूरे गनाश को केक की टॉप लेयर पर अच्छे से डाल देना है। अब एक साफ स्पैचुला लेंगे और इसे रोटेट करते हुए गनाश को पूरे केक पर अच्छे से फैला लेंगे। स्पैचुला की सहायता से हमें इस गनाश को पूरे केक पर अच्छे से फैलाना है। अब जो साइड्स में गनाश लग चुका है उसे भी इस तरीके से हम एक सा करते जाएंगे। और ये देखिए, गनाश से पूरा केक अच्छे से कवर हो चुका है। इस केक में कितनी शाइन आ चुकी है। अब मैं इसे केक बोर्ड पर निकाल लूँगी। अब केक की डेकोरेशन के लिए मैंने ये कुछ चॉकलेट्स तैयार की हैं। इससे मैं इस केक की डेकोरेशन करने वाली हूँ। अब एक एक चॉकलेट को हम इस तरीके से इसके साइड्स में लगाते जाएंगे। इस तरीके से डेकोरेशन करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अपनी मनचाही डेकोरेशन इसके ऊपर कर सकते हैं। इस तरीके से हम थोड़े-थोड़े गैप पर इन चॉकलेट को लगाते जा रहे हैं। इस तरीके से हमने इसके साइड्स को कवर कर दिया है। अब हम केक के ऊपर इसके किनारों पर थोड़े-थोड़े चोको चिप्स डालते जा रहे हैं। इस तरीके से हम पूरे केक पर चोको चिप्स को लगा देंगे, जिससे कि केक देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। और इसी के साथ हमारी केक की डेकोरेशन कंप्लीट होती है। और ये देखिए, हमारा Chocolate Truffle Cake बनकर बिल्कुल तैयार है। देखा ना इस केक को बनाना कितना आसान था। आपको ये केक कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसी के साथ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.